Hello students, welcome to Padho India. प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि मार्च के महीने में आपके फाइनल पेपर आने वाले हैं और इसी की तैयारी करवाने के लिए MCD के शिक्षा विभाग ने आपके लिए कुछ प्रैक्टिस पेपर्स जारी किए हैं। तो इसीलिए आज हम करते हैं कक्षा पाँच का हिंदी का प्रैक्टिस पेपर नंबर वन और इसमें जो पाठ लिए गए हैं वे हैं नन्हा फनकार, जहाँ चाह वहाँ राह, डाकिए की कहानी, कंवर सिंह की जुबानी। शुरू करते हैं प्रश्न नंबर एक से। निम्न गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। गद्यांश पढ़ते हैं। पिता ने कुछ याद करते हुए बताना शुरू किया, हाँ बेटा, बादशाह का आगरा बहुत सुंदर शहर है, पर सीकरी में नया शहर बनवाने का भी एक खास कारण है। मैंने सुना है कि जब बादशाह अकबर की कोई संतान नहीं थी, इस वजह से वे हर वक्त परेशान रहते थे। वे बहुत से साधु संतों और फकीरों के पास गए। भटकते भटकते बादशाह ख्वाजा सलीम चिश्ती के पास सीकरी आए। उन्होंने ही बादशाह को बताया कि उनके एक नहीं तीन तीन संतानें होंगी। अब करते हैं इसके प्रश्न। पहला देखिए, किस सुंदर शहर के रहते सीकरी में नया शहर बनवाया जा रहा था? उत्तर है, आगरा शहर के रहते सीकरी में नया शहर बनवाया जा रहा था। दूसरा, अकबर हर समय किस वजह से परेशान रहते थे? उत्तर है, अकबर की कोई संतान न होने के कारण अकबर परेशान रहते थे। तीसरा, सीकरी जाकर अकबर किससे मिले? उत्तर है, सीकरी जाकर अकबर ख्वाजा सलीम से मिले। आगे बढ़ते हैं, चौथे प्रश्न की ओर देखिए, ख्वाजा सलीम चिश्ती ने अकबर को क्या बताया? इसका उत्तर है, ख्वाजा सलीम चिश्ती ने बताया कि अकबर की तीन संतानें होंगी। पांचवा, गद्यांश में से कोई दो सर्वनाम छांटकर लिखिए। तो दो सर्वनाम है मैंने और उन्होंने। प्रश्न दो, निम्नलिखित शब्दों की सहायता से रिक्त स्थान भरिए। शब्द हैं किन्नौर, चुनौती, सीकरी, कुदरत और डाक सेवा। आ, बादशाह ख्वाजा सलीम चिश्ती से मिलने सीकरी गए थे। आ, हमारे देश की डाक सेवा आज भी दुनिया की सबसे बड़ी डाक सेवा है। ई, उसके विश्वास और धैर्य ने कुदरत को भी झुठला दिया। ई, किन्नौर और लाहौल स्पीति हिमाचल प्रदेश के बहुत ठंडे और ऊंचे जिले हैं। लास्ट है, इला ने अपने हाथों की इस जिद को एक चुनौती माना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बच्चों के साथ कभी-कभी इला किन खेलों में शामिल हो जाती थी? उत्तर है, बच्चों के साथ इला पकड़म पकड़ाई और विष अमृत के खेल में शामिल हो जाती थी। दूसरा देखिए, बादशाह ने केशव की पीठ क्यों थपथपाई? उत्तर है, केशव एक मेहनती और बढ़िया शिल्पकार था, इसीलिए बादशाह ने प्यार से केशव की पीठ थपथपाई।
फिर देखिए, इला की कशीदाकारी में खास बात क्या थी? उत्तर लिखेंगे, इला अपने हाथों की बजाय पैरों से खूबसूरत कशीदाकारी करती थी। चौथा, वर्तमान में सूचना अथवा संदेश देने के कौन-कौन से नए तरीके आ गए हैं? इसका उत्तर है मोबाइल फ़ोन से मैसेज और फ़ोन द्वारा, और दूसरा तरीका है कंप्यूटर से ईमेल द्वारा सूचना व संदेश दिए जाते हैं। फिर देखिए पांचवा, डाक सेवक को क्या-क्या करना होता है? इसका उत्तर है डाक सेवक को चिट्ठियां, रजिस्ट्री, पार्सल, बिल, बूढ़े लोगों की पेंशन आदि घर-घर तक पहुंचानी होती है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न नंबर चार देखिए, निम्नलिखित संज्ञाओं के दो दो उदाहरण लिखने हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा के दो उदाहरण हैं राम और सेब। जातिवाचक संज्ञा के दो उदाहरण लड़का और फल। भाववाचक संज्ञा के खुशी और ऊंचाई। प्रश्न पांच देखिए, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। सहमत का होगा असहमत, आसान का मुश्किल, विश्वास का अविश्वास और विष का अमृत। प्रश्न छह देखिए, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए। पत्थर और लकड़ी पर नक्काशी करने वाला, उसको हम शिल्पकार कहते हैं। चित्र बनाने वाला, इसको चित्रकार कहते हैं। गाना गाने वाला, उसको हम कहते हैं गायक। और मूर्ति बनाने वाले को हम कहते हैं मूर्तिकार। प्रश्न नंबर सात देखिए, रेखांकित शब्दों के वचन बदलकर वाक्य पुनः लिखिए। जैसे इसमें देखिए सड़क चौड़ी है तो हम लिखेंगे सड़कें चौड़ी हैं। आसमान में पतंग उड़ रही है, हम लिखेंगे आसमान में पतंगें उड़ रही हैं। घंटियां बज रही हैं, यहाँ पर यह बहुवचन में है तो इसको हम एक वचन में कर देंगे, घंटी बज रही है। फिर देखिए पेड़ से पत्ता गिर रहा है, पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं। लड़की झूला झूल रही है और यहाँ लिखेंगे हम लड़कियाँ झूला झूल रही हैं। प्रश्न आठ देखिए, निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग करना है। कौतूहल, केशव ने अकबर को कौतूहल से देखा। इम्तिहान, इला दसवीं कक्षा का इम्तिहान नहीं दे सकी। प्रश्न नंबर नौ देखिए, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करना है। पीठ थपथपाना, इसका मतलब होता है शाबाशी देना। वाक्य बनाएंगे कि बादशाह अकबर ने केशव की पीठ थपथपाई। उल्टे पांव लौटना, इसका मतलब है तुरंत वापिस आना। वाक्य बनाते हैं, कल मैं बाजार से उल्टे पांव लौट आई क्योंकि मैं पैसे घर पर ही भूल गई थी। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर दस की ओर। दिए गए चित्र को देखकर अपने शब्दों में चित्र वर्णन कीजिए। बच्चों, इस चित्र के बारे में आपको कुछ लाइनें लिखनी है। चलिए अब इस चित्र पर कुछ लाइनें लिखते हैं। यह चित्र एक चौराहे का चित्र है। इसमें कुछ गाड़ियां सड़क पर चलती हुई दिखाई दे रही हैं। कुछ लोग भी आते जाते हुए दिख रहे हैं। एक छोटा बालक एक बूढ़े व्यक्ति को सड़क पार करने में मदद करता हुआ दिख रहा है। वे दोनों जेब्रा क्रॉसिंग से सड़क पार कर रहे हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमारी ये प्रैक्टिस पेपर ख़त्म होता है। अन्य विषयों के प्रैक्टिस पेपर्स को करने के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।